नमस्कार, आप देख रहे हैं Public Vaani, मेरा नाम है अभिषेक। हाल फिलहाल में एबीपी न्यूज़ सी वोटर का एक सर्वे हुआ है और इस सर्वे में कुछ सवाल जो हैं जनता से, गुजरात की जनता से पूछा गया है और उसमें जो जवाब मिले हैं वो बेहद ही चौंकाने वाले हैं। और ख़ास करके जो Muslim voter को लेकर जो सवाल पूछा गया है गुजरात की जनता से कि मुस्लिम वोटरों के बीच जो है वो कौन लोकप्रिय हैं, जब इसके जवाब अगर आप देखेंगे तो ये जो है कहीं ना कहीं आपको चौंका सकती है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर वो कौन सवाल थे एबीपी न्यूज़ सी वोटर्स के सर्वे में और जनता ने इस पर क्या जवाब दिया है। गुजरात विधानसभा चुनाव में राजनीतिक दलों के बीच अब लड़ाई दिलचस्प होती जा रही है। जैसे जैसे मतदान की तारीख नज़दीक आ रही है, वैसे वैसे चुनावी रोमांच और राजनीतिक पारा चरम पर पहुंच रहा है। मौजूदा समीकरणों की बात करें तो इस बार विधानसभा की लड़ाई में तीन मुख्य पार्टियां नजर आ रही हैं। पहली सत्तारूढ़ बीजेपी, दूसरी विपक्ष में बैठी कांग्रेस और तीसरी आम आदमी पार्टी। तीनों ही राजनीतिक दल जीत का दावा कर रहे हैं। हालांकि कई ऐसे मुद्दे हैं जिनका चुनाव में काफ़ी असर दिखने वाला है। एबीपी न्यूज़ सी वोटर्स ने हाल ही में एक सर्वे किया जिसमें गुजरात की जनता से उन्होंने चार सवाल पूछे। पहला सवाल था, इसुदान गढ़वी को सीएम चेहरा घोषित करने से आम आदमी पार्टी को फायदा या नुकसान होगा? फायदा तिरपन प्रतिशत लोगों ने कहा, नुकसान बत्तीस प्रतिशत लोगों ने कहा और असर नहीं होगा पंद्रह प्रतिशत लोगों ने कहा। मैं खुश हूँ, पोस्टर कैंपेन से बीजेपी के पक्ष में माहौल बनेगा। हाँ उनचास प्रतिशत लोगों ने कहा, नहीं इक्यावन प्रतिशत लोगों ने कहा। गुजरात में मुस्लिम वोटरों की पसंद कौन है? अगर इस सर्वे की बात की जाए तो यहाँ सबसे चौंकाने वाले नतीजे ये आए हैं कि यहाँ पर Owaisi की पार्टी से भी ज़्यादा, यानी एमआईएम से ज़्यादा जो प्रतिशत है गुजरात में Muslim voter, वो पसंद करते हैं Modi को, यानी बीजेपी को। यहाँ पर सर्वाधिक लोगों ने कहा है, सैंतालीस प्रतिशत लोगों ने, कि वो आ, उनकी पहली पसंद कांग्रेस है। पच्चीस प्रतिशत लोगों ने कहा है कि उनकी पसंद आम आदमी पार्टी है। वहीं उन्नीस प्रतिशत लोगों ने कहा है कि उनकी पसंद बीजेपी है और नौ प्रतिशत लोगों ने कहा है कि उनकी पसंद Owaisi यानी एम एम I am की पार्टी है। तो आप क्या सोचते हैं इस सर्वे के बारे में? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि हम आप तक वीडियो लेकर आते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।